हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel today's study classes में। बच्चों, आज हम एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा 8 विषय गणित का अध्याय नंबर 1 करेंगे, जो कि परिमेय संख्याओं के बारे में है। तो चलिए बच्चों करते हैं। इसका पहला प्रश्न है, तीन बटे आठ का योज्य प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। तो बच्चों तीन बटे आठ का योज्य प्रतिलोम होगा माइनस के तीन बटे आठ। चलिए बच्चों प्रश्न नंबर बारह करते हैं। पाँच बटे माइनस छः का योज्य प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। तो पाँच बटे माइनस छः का योज्य प्रतिलोम होगा पाँच बटे छः, ठीक है। प्रश्न नंबर दो करते हैं। माइनस चौदह बटे बीस का गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। माइनस चौदह बटे बीस का गुणात्मक प्रतिलोम होगा माइनस बीस बटे चौदह, ठीक है। तो ये इसका उत्तर होगा। चलिए अगला सवाल करते हैं। माइनस एक सही एक बटे अठारह का गुणात्मक प्रतिलोम मतलब व्युत्क्रम ज्ञात कीजिए। तो बच्चों माइनस एक सही एक बटे अठारह को हम माइनस उन्नीस बटे अठारह भी लिख सकते हैं, क्योंकि अठारह का एक में गुणा करेंगे कितना आएगा, अठारह एकम अठारह और एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा उन्नीस, तो उन्नीस बटे अठारह आ जाएगा, ठीक है। का गुणात्मक प्रतिलोम कितना हो जाएगा, माइनस अठारह बटे उन्नीस, तो यही इसका उत्तर होगा। चलिए अगला सवाल करते हैं। चार बटे पाँच को माइनस सात बटे आठ के व्युत्क्रम से गुणा कीजिए। तो इस सवाल में हमें क्या करना है, चार बटे पाँच का गुणा माइनस सात बटे आठ के व्युत्क्रम से गुणा करना है, मतलब यह संख्या आपस में पलट जाएंगी, आठ ऊपर हो जाएगा और सात नीचे हो जाएगा, ठीक है। इस सवाल को करते हैं। यहाँ लिखा है हमने चार बटे पाँच गुणा माइनस आठ बटे सात, ये संख्याओं को हमने पलट लिया, ठीक है। अब इसका गुणा कर देंगे हम, आठ का गुणा कर देंगे चार में कितना होगा, आठ चौक बत्तीस, और सात का गुणा कर देंगे पाँच में सात पंजे पैंतीस, ठीक है। ये संख्या आएगी माइनस की, तो यही इसका उत्तर होगा। अगला सवाल करते हैं। ज्ञात कीजिए तीन बटे माइनस दो गुणा दो बटे सात माइनस एक बटे चौदह माइनस तीन बटे चार गुणा पाँच बटे तीन। तो इसको हम इस प्रकार से हल कर सकते हैं। तीन बटे माइनस दो गुणा दो बटे सात को लिख लिया और यहाँ आपस में कट रहे हैं तो इनको काट दिया, ठीक है। फिर एक बटे चौदह को इस प्रकार से लिख लिया और तीन बटे चार गुणा पाँच बटे तीन, पाँच बटे तीन, ठीक है। अब क्या किया इसमें, तीन से तीन को काट दिया, ठीक है। यहाँ तीन से तीन कट गया और यहाँ दो से दो कट जाएगा, ठीक है। तो, तो संख्या क्या बचेगी, तीन का एक में गुणा कर देंगे क्योंकि यहाँ एक बचा, तीन एकम तीन, और सात का एक में गुणा कर देंगे, यहाँ भी एक बचा, सात एकम सात, ठीक है। माइनस एक बटे चौदह बचा तो माइनस एक बटे चौदह लिख लिया, ठीक है।
और अब पाँच का यहाँ गुणा होगा, यहाँ कितना बचेगा, एक बचेगा, तो पाँच एकम पाँच और चार का यहाँ एक में गुणा होगा क्योंकि यहाँ एक बचेगा, तो चार एकम चार, ठीक है। अब इस सवाल को हम किस प्रकार से हल कर सकते हैं, यहाँ लिख लिया हमने तीन बटे सात माइनस एक बटे चौदह माइनस पाँच बटे चार, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सात चौदह और चार का एलसीएम ले लेंगे, कितना आएगा, इसको एलसीएम इस प्रकार से लेते हैं, दो से इसको काटा तो ये कटेगा नहीं, तो सात का सात, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, फिर दो से काटा सात का सात, सात का सात और दो एकम दो। अब इसको सात से काट देंगे, सात एकम सात, सात एकम सात और ये वन का वन, तो एलसीएम कितना आएगा, दो गुणा दो गुणा सात, तो यहाँ लिख दिया हमने दो गुणा दो गुणा सात, सात दूनी चौदह और चौदह दूनी अट्ठाईस, तो एलसीएम कितना आ गया अट्ठाईस, ठीक है। तो हम यहाँ लिख लेंगे अट्ठाईस और ऊपर वाली संख्या में लिखेंगे माइनस तीन गुणा चार, माइनस तीन गुणा चार माइनस एक गुणा दो माइनस पाँच गुणा सात, ठीक है। अब तीन और चार का गुणा कर देंगे कितना होगा बारह, एक और दो का गुणा कर देंगे कितना होगा दो, पाँच और सात का गुणा कर देंगे कितना होगा पैंतीस, ठीक है। अब ये सभी संख्या माइनस की हैं तो ये जुड़ जाएंगी, कितना हो जाएगा उनचास और बटे में कितने हैं अट्ठाईस, ठीक है। अब इसको सात के पाड़े से काट दिया हमने, सात सात उनचास और सात चौक अट्ठाईस, तो इसका उत्तर होगा माइनस के सात बटे चार, ठीक है। तो आप अगली लाइन यहाँ से लिख सकते हो सात कौमा चौदह कौमा चार का एलसीएम कितना आएगा अट्ठाईस आएगा, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं हम माइनस तीन गुणा चार माइनस एक गुणा दो माइनस पाँच गुणा सात बटे अट्ठाईस, ठीक है। और अगली लाइन लिखेंगे कितना हो जाएगा, इनका आपस में गुणा हो जाएगा, ठीक है, तीन का चार में गुणा हो जाएगा और दो का एक में हो जाएगा, सात का पाँच में हो जाएगा, तो कितना आएगा माइनस के बारह माइनस का दो माइनस का पैंतीस बटे अट्ठाईस, ठीक है। अब क्या करेंगे, इन सबको जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा माइनस के उनचास बटे अट्ठाईस और सात के पाड़े से इसको काट देंगे, सातों सातों उनचास, सात चौक अट्ठाईस, तो इसका उत्तर होगा माइनस के सात बटे चार, यही इसका उत्तर होगा, ठीक है। अगला सवाल करते हैं, परिमेय संख्या चार बटे पाँच को संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए। तो यहाँ एक संख्या रेखा दी गई है और चार बटे पाँच को हमें संख्या रेखा पर निरूपित करना है। तो बच्चों आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ जीरो एक दो तीन, ठीक है। और ये वाला हिस्सा क्या हो जाएगा, इसके नीचे हमने पहले वन माना, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर और ये फाइव हो जाएगा, ठीक है।
और सबके नीचे पाँच लगा देंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ बटे में कितना दिया है, पाँच दिया है, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा एक बटे पाँच, दो बटे पाँच, तीन बटे पाँच, चार बटे पाँच और पाँच बटे पाँच। पाँच बटे पाँच को हम काटेंगे कितना हो जाएगा, एक, तो ये पाँचवा स्थान होगा, ठीक है। तो इसका हमें तो हमें चार बटे पाँच को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना है, तो चार बटे पाँच वाला कौन सा हिस्सा होगा, ये वाला, ठीक है, तो ये चार बटे पाँच होगा। चलिए अगला सवाल करते हैं। परिमेय संख्या माइनस छः बटे चार को संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए। तो आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ एक संख्या रेखा दी गई है और यहाँ जीरो है, ठीक है। तो जीरो के बाद हमने यहाँ माइनस वन माना, माइनस टू, माइनस थ्री और ये माइनस फोर, माइनस फाइव और ये माइनस सिक्स, ठीक है। ये minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, ठीक है। अब सबके नीचे हमने चार चार लिख दिए, चार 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 चार, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का एक बटे चार, माइनस का दो बटे चार, माइनस का तीन बटे चार और माइनस का चार बटे चार, और ये हो जाएगा माइनस का पाँच बटे पाँच, और ये हो जाएगा माइनस का पाँच बटे चार, और ये हो जाएगा माइनस का छः बटे चार, ठीक है। तो माइनस के छः बटे चार को हमें संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना था, ठीक है। तो ये इसका उत्तर हो गया। अगला सवाल करते हैं, माइनस पाँच बटे छः और सात बटे आठ के बीच पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो इस सवाल को हम इस प्रकार से हल कर सकते हैं। यहाँ हमने क्या किया है, छः और आठ का एलसीएम ले लिया। यहाँ हर वाली संख्या कौन सी है, छः और आठ है, तो हम क्या करेंगे, छः और आठ का एलसीएम ले लेंगे। कितना आएगा, दो तीन छः, दो चौका आठ और तीन का तीन, दो दूनी चार, फिर दो से काटेंगे, दो एकम दो, और फिर तीन से काट देंगे, ठीक है। तो कितना आएगा एलसीएम, दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन। तो हम इन सब का गुणा कर देंगे, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, तो, तो एलसीएम कितना आएगा, चौबीस, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, माइनस पाँच का गुणा चार में करेंगे और छः का गुणा भी चार में करेंगे, क्योंकि छः का गुणा चार में करेंगे तो कितना हो जाएगा, चौबीस, और एलसीएम कितना आया था, चौबीस। तो हमें हर वाली संख्या को चौबीस बनाना है, इसलिए हमने पाँच में चार का गुणा किया और छः में भी चार का गुणा किया। कितना हो जाएगा, पाँच चौक बीस, छः चौक चौबीस, ठीक है। इसी प्रकार हम क्या करेंगे, सात बटे आठ का गुणा ऐसी संख्या में करेंगे जिससे हर वाली संख्या कितनी हो जाए, चौबीस। तो हम क्या करेंगे, तीन का गुणा सात में करेंगे और तीन का ही गुणा आठ में करेंगे, कितना हो जाएगा, सात तिया इक्कीस और आठ तिया चौबीस, ठीक है। तो अब हमें बताना है माइनस बीस बटे चौबीस से लेकर इक्कीस बटे चौबीस तक के बीच आने वाली पांच परिमेय संख्याएं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं माइनस उन्नीस बटे चौबीस, माइनस अठारह बटे चौबीस, माइनस सत्रह बटे चौबीस, माइनस सोलह बटे चौबीस और माइनस पंद्रह बटे चौबीस। तो आप यहाँ आंसर अपने पुस्तक में लिख सकते हो। तो ये इसका उत्तर होगा।
तो बच्चों प्रश्न नंबर छः को आप इस प्रकार से हल कर सकते हो और अपनी पुस्तक में लिख सकते हो। चलिए अगला सवाल करते हैं। प्रश्न नंबर सात, बाईस बटे पाँच मीटर लंबी रस्सी में से दो बटे पाँच मीटर के कितने टुकड़े काटेंगे, ज्ञात कीजिए। तो बच्चों बाईस बटे पाँच को हम इस प्रकार से लिख लेंगे और दो बटे पाँच से इसमें भाग दे देंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, बाईस बटे पाँच को इसी प्रकार लिख लिया और यहाँ भाग का चिन्ह को हटाकर गुणा का चिन्ह लगा दिया और ये संख्याएं आपस में पलट देंगे, ठीक है। पाँच ऊपर हो गई और दो नीचे, ठीक है। अब क्या किया है, पाँच से पाँच को काट दिया, ठीक है, और दो से इस बाईस को काट दिया, ठीक है। तो ऊपर की संख्या कितनी बचेगी, ग्यारह। तो यही इसका उत्तर होगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं टुकड़े की संख्या कितनी होगी, ग्यारह होगी, ये इसका उत्तर होगा। अगला सवाल करते हैं, ज्ञात कीजिए दो बटे पाँच गुणा माइनस तीन बटे सात माइनस एक बटे चौदह माइनस तीन बटे सात गुणा तीन बटे पाँच। तो इस सवाल को हम इस प्रकार से हल कर सकते हैं। यहाँ हमने लिख लिया दो बटे पाँच गुणा माइनस तीन बटे सात माइनस एक बटे चौदह माइनस तीन बटे सात गुणा तीन बटे पाँच, इसी प्रकार से हमने लिख लिया। अब क्या किया है हमने, यहाँ तीन बटे सात और ये तीन बटे सात, इस वाली संख्या और ये वाली संख्या को दोनों को साथ में लिख लिया और ये वाली संख्या को बाद में लिख लिया, ठीक है। अब इसमें माइनस तीन बटे सात और यहाँ भी माइनस तीन बटे सात कॉमन आ रहा है तो हमने यहाँ कॉमन ले लिया। यहाँ क्या बचेगा अब, दो बटे पाँच, ये दो बटे पाँच लिख दिया। तो हमने यहाँ माइनस का तीन बटे सात कॉमन ले लिया तो यहाँ प्लस का चिन्ह आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ बचेगा तीन बटे पाँच, तो हमने यहाँ लिख लिया तीन बटे पाँच और ये एक बटे चौदह इसी प्रकार से, ठीक है। अब क्या किया है, माइनस तीन बटे सात को यहाँ लिख लिया, ठीक है, और ये तीन और दो को जोड़ दिया, पाँच हो गए, और ये पाँच का पाँच इसी प्रकार से, ठीक है, क्योंकि यहाँ हर की संख्या समान है तो यहाँ पाँच लिख लिया और इन दोनों को जोड़ दिया, पाँच हो गए, ठीक है। अब यहाँ पाँच से पाँच काट दिया, कितनी बार कटेगा, एक बार, तो ये माइनस तीन बटे सात गुणा एक माइनस एक बटे चौदह, और ये तीन बटे सात का गुणा एक में करेंगे कितना आएगा, तीन बटे सात आएगा माइनस का, और ये एक बटे चौदह इसी प्रकार। अब क्या किया है हमने, यहाँ क्रॉस गुणा कर दिया, तीन का चौदह में गुणा कर देंगे, ठीक है, और एक का सात में गुणा कर देंगे, ठीक है, और इन दोनों का आपस में कर देंगे, ठीक है। चौदह तिया बयालीस, सात एकम सात, ठीक है, और चौदह और सात को इसी प्रकार लिख लिया, और ये माइनस का बयालीस और माइनस सात दोनों जुड़ जाएंगे, कितना होगा उनचास, और ये सात गुणा चौदह इसी प्रकार से। अब इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको काट सकते हैं, सात एकम सात और ये सातु सातु उनचास, ठीक है। अब इसको और काट सकते हैं, सात एकम सात और ये सात दूनी चौदह, तो इसका उत्तर होगा एक बटे दो, माइनस का एक बटे दो इसका आंसर होगा, यही इसका उत्तर है। अगला सवाल करते हैं, माइनस दो से बड़ी पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो बच्चों यहाँ हमने एक संख्या रेखा बनाई है और आप देख सकते हो यहाँ माइनस दो है और माइनस दो से बड़ी पांच परिमेय संख्याएं यहाँ इस प्रकार होंगी। तो इसका उत्तर है माइनस तीन बटे दो, माइनस एक, माइनस एक बटे दो, ज़ीरो और एक। ठीक है, ये माइनस दो से बड़ी पांच परिमेय संख्याएं हैं। इसका उत्तर ये होगा, आप इस आप इस प्रकार से लिख सकते हो। अगला सवाल करते हैं, तीन से छोटी पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो बच्चों आप यहाँ देख सकते हो यहाँ एक संख्या रेखा है, ठीक है, और हमें तीन से छोटी पांच परिमेय संख्याएं बताना है। तो तीन से छोटी पांच परिमेय संख्या किस प्रकार होंगी, इस प्रकार होंगी। तीन से छोटी पांच परिमेय संख्याएं होंगी दो, एक, जीरो, माइनस एक, माइनस दो, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं दो, एक, जीरो, माइनस एक, माइनस दो, ठीक है, ये तीन से छोटी पांच परिमेय संख्याएं होंगी। एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका की सभी अध्याय को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। धन्यवाद बच्चों।